मन्द पर विराजमान, मद्द प्रदेश के यशाश्वी और लोगप्रिय मुखमंत्री, श्रिमान सिवराज सी जी, आज हम सब को आशिरबाद देने के लिए पधारे परम्पुज्य स्वामी अवदेशानन जी, केंद्र में मंत्री परिशत्य मेरे साथी, सिमान दरेंद्र सी जी तोमर, सिमान फग्गन सी जी, मद्द प्रदेश भारती जनता पार्टी का द्यक्षर, सिमान नंद कुमार जी, राज्य में मंत्री, डॉक्टर गौरिशंकर जी, सिपाठक जी, और साउसद में हमारे साथी सिमान ज्यान सी जी, यहां पदारे हुए मंत्री परिशत के सभी महानुभाव, सभी साउसद गर्ण, विधायक गर्ण, और विशाल संख्या में पदारे हुए मेरे प्यारे भाईयों और बहनों, हमारे सास्त्रों में एक मान्यता बनी हुई है, कि अगर हम यात्रा कर नहीं सकते हैं, लेकिन किसी यात्री को अगर प्रणाम कर लें, तो यात्रा का पुन्य प्राप्त होता है, तो मैं भी आप सभी यात्रियों को प्रणाम करके, जो पुन्य आपने कमाया है, वो आप से कुछ हिस्सा मांग रहा हैं, लेकिन वो हिस्सा मैं मेरे लिए नहीं मांग रहा हूँ, आपकी यात्रा से कमाया हुआ पुन्य, माभारती के काम आए, सबासो करोर देश वाच्चों के काम आए, इस देश के गरीब से गरीब की जिन्दगी के बढ़लाव लाने में काम आए, और मुझे विश्वास है, नर्वदा यात्रा ही है, यात्रा, जिसको परिक्रमा से जोड़ा गया है, और मैं इस सास्त्रा से भली भांती परिचित हूँ, मैंने उस दुनिया को जीने का कभी प्रयास किया था, और उसलिए मुझे पता है, कि जब नर्वदा परिक्रमा करते हैं तब, अहंकार कैसे चूर चूर हो जाता है, अहंकार कैसे मिट्टी में मिल जाता है, और परिक्रमा करने वाले व्यक्ति को, मा नर्वदा जमीन पर लाकर के खड़ा कर देती है, सारे बंधों से मुक्त करा देती है, सारे पद उपादियों से अभिवुशिद हो, उससे भी परिक्रमा के दर्म्यान मुक्ति मिल जाती है, मा नर्वदा और नर्वदा का सेवक के बीच, कोई द्वईत नहीं बचता है, एक अद्वईत की अनुभूती होती है, आपने भी आज जब मा नर्वदा की स्वहान सेवा करने का संकल्प किया है, जब वक्त बदलता है, तो कहां से कहां पहुचा देता है, और जब अतिकार भाव प्रबल हो जाता है, कर्तव्य भाव ख्षीण हो जाता है, तब ये समस्या हैं पैदा होती है, जो आज हमें नर्वदा सेवा के लिए निकलना पड़ा, यही तो मा नर्वदा है, जिसने हजारों साल से हमें बचाया है, हमें जीवन दिया है, हमारे पुरवजों की रक्षा की है, लेकिन हमने अपना अधिकार मान लिया, हम कर्तवे से विमूख हो गए, और मान नर्वदा से जितना लूट सकते दिल लूटते रहे, अपने स्वार्तवास अपनी आवश्यक्ता के नुसार, मान नर्वदा की तो परवा नहीं की, हमने अपनी परवा जरूर की, मन में वो अधिकार भाव था, कि में मान नर्वदा पर तो मेरा अधिकार है, मैं उसको जैसे चाहूं, वैसे उसका उपभोग कर सकता हूं, और उसी का पनणाम हुआ, कि जिस मान नर्वदा ने हमें बचाया था, आज हमें उस मान नर्वदा को बचाने के लिए, पसीना बहाने की नौबत आई है। अगर कर्तव भाद से हम विमुख ना हुए होते, मा के प्रती हमारे कर्तवयों को हमने निभाया होता, तो मान नर्वदा उसको बचाने की नौबत, मनुष्य के जिम्में नहीं आती। और इसलिए समाई से रहते, मंत्यप्रदेश के मुख्यमंत्री, मंत्यप्रदेश की जनता, वो सजग हो गई, हिंदुस्तान में कई नदिया है, नक्से पर निशान है, पानी का नामो निशान नहीं है। कई नदियां इतिहास के गर्त में खतम हो चुकी, हमारे देश में केरल में एक नदी है, शायद एक नदी है जिसका नाम भारत पर है, भारत पूजा, उस केरल के नदी बचेगी की नहीं बचेगी, यह चिंता का वीशान है। ऐसा तो नहीं था कि पानी के उप्योग के कारण नदी खतम हुई है। नदी की रख्षा के लिए जिन तत्वों के साथ उसकी रख्षा का दाई तो होता है, वो अगर हम नहीं निभाएंगे, तो मानव जात को कितना बड़ा नुक्षान होगा। हम बली भाती जानते हैं, कि मा नर्जा बरफिली पहाड़ियों से नहीं आती है। मान नर्दा एक एक पाउधे के प्रसाद से प्रकट होती है, और जो हम लोगों को हमारे जीवन को पुलिकित करती है। और इसलिए मद्बदे सरकार ने मान नर्दा के उजवल भविश्य के लिए, मान नर्दा की गारंटी के लिए, सबसे प्रमुक काम हाथ में लिया है, वो है पैड लगाने का, व्रिच्छा रोपन का। हम जब पैड लगाएंगे तब हमें भी अंदाज नहीं होगा कि हम आने वाली पीडियों की कितनी बड़ी सेवा कर रहे हैं। हमारे पुरवजों ने जो तब किया साधना की सेवा की उसी का परणाम है कि आज हम नर्दा महिया का लाब ले रहें। आज हम जो पुर्शार्त करेंगे आने वाली अनेग पीडियां हमें याद करेगी कि कोई एक वक्त था जब मांदर्दा को बचाने के लिए पैड पौधों के मदद ले करके फिर से एक मार मांदर्दा को पुनर जिवन दिया गया था। करीब करीब देड़ सो दीन यात्रा यह असाब गट लेकिन हम देश का दुर्भा क्या है कि जहां कहीं सरकार जुड़ जाएं जहां कहीं राजनेता जुड़ जाएं तो उसके महत्मय को खंडित करने का ही प्रयास होता है। बरना यह ऐसी घटना है और मैं मत पुझेस की जनता को नर्दा यात्रा से जुड़े हुए इस सेवा यात्रा से जुड़े हुए लक्षावदी लोगों को नर्दा तट पर बसे हुए हर नागरीक को रदे से बढ़ाई देता हूं। यह ऐसी घटना है कि दुनिया के किसी देश में नदी की रक्षा के लिए देड़ सो दिन तक इतनी तपस्या की गई होती तो पुरे विश्फ में उसकी चर्चा हुई होती पुरे विश्फ में उसका जैकारा बोला गया होता दुनिया के बड़े बड़े टीवी चैनल इस गट्ना को अंकित करने के लिए दोड़ पड़ते हैं लेकिन ये हमारे देश का दुर्भाग्य है कि हम हमारी अपनी इन प्रायासों का वैश्विक सामर्त क्या है न उसको जान पाते हैं न समझ पाते हैं और मो के गवा देते हैं आज कहीं एक सोलार पार्ग लग जाएं तो भी दुनिया में चर्चा होती है कि उस देश के उस इलाके में सोलार पार्ग लगा है मानोता की रक्षा के लिए यह नदी बचाने का इतना बड़ा काम हुआ है परियावर हर की रक्षा का इतना बड़ा काम हुआ है 25 लाक पार्ग से जादा लोगों ने संकल्प लिये हैं कोटी कोटी जन उसके जुड़े है शरीर को कस्त दिया है कथिनाईयों से गुजारे हैं दिन स्वयम परिश्रम करके पैदल चलके मापुर्थवी की रक्षा के लिए नदी की रक्षा के लिए परियाबरण की रक्षा के लिए मानोता की रक्षा के लिए इतना बड़ा अहम कडम उठाया है और इसका नेत्वरत्व करने के लिए मैं सिवराज जी को उनकी पूरी टीम को और मद्ध प्रदेश की जनता को बढ़ाई देता हूँ मेरा जन्म गुजरात में हुआ नर्वदा के एक-एक बुंद पानी का मुल्य क्या है वो गुजरात के लोग भली भाती जानते हैं और आज आपने जब नर्वदा के भविष्य के लिए इतना बड़ा अभियान उठाया है तो मैं गुजरात के गाउं की किसानों की तरब से वहां के नागरीकों की तरब से महरास्ता के गाउं की तरब से महरास्ता के किसानों की तरब से मध्यप्रदेश की जनता का मध्यप्रदेश की सरकार का मध्यप्रदेश के मुख्यमंत्री का अनेक अनेक अभिनंदर करता हूं उनका धन्यवाद करता हूं इन दिनों देश में स्वच्छता अभियान उसको अब एक धाचागत विवस्था मिली है लगातार थर्ड पार्टी के द्वारा हिंदुस्तान में इवेलुशन हो रहा है कौन सा राज्जमे स्वच्छता का क्या चल रहा है कौन सा सहर स्वच्छ है जन भागीदारी लोग तंतर की सबसे बड़ी ताकत होती है और अगर हम जन सामर्थ जन शक्ति जन भागीदारी इसकी उपेक्षा करेंगे तो सरकाने कुछ भी करने में समर्थ नहीं होती है कितने ही अच्छी विचार क्यों नहों कितना ही अच्छा नेत्रुत्व क्यों नहों कितनी अच्छी विवस्ता क्यों नहों लेकिन जन्द समर्थन के बिना कभी भी कोई चीज सफल नहीं होती है। और जन्द समर्थन से कैसे सफल होती है इसका उत्तमुदारण मद्यप्रदेश ने प्रस्तित किया है। पिछली बार जब सर्वेक्षन हुआ तब स्वच्छता की दिशा में मद्यप्रदेश का नाम बदनामी की सीमुई में आ गया था। लेकिन मद्यप्रदेश ने मन में ठान ली यह कलंग मिटाने का संकल्प किया। जन जागरन किया, जन भागीदारी बढ़ाई, जन जन को जोड़ा और आज मैं मद्यप्रदेश को बहुत बहुत बदाई देता हूँ। देश में जो 100 सिटी सफाई के लिए आकलन किया गया, उन 100 में सो में 22 मद्यप्रदेश के हैं। ये बहुत बड़ी सिद्धी है। हिंदुस्तान के और राज्यों को भी प्रेना तेने वाला काम स्वच्छता की दिशा में मद्यप्रदेश ने जन भागीदारी से करके दिखाया। इंदोर और भुपाल हिंदुस्तान के टॉप पर पहले और दूसरे नंबर पर आए। सो में से बाईश शहर स्वच्छता के अंदर अग्रिम पंक्ति में आ जाए। इसका मतलब यह हुआ कि पूरे राज्य में प्रशासन ने, सासन ने, जनता जनार्दन ने इसे अपना काम माना। और उसी का परणाम हुआ है, यह नर्वदा योजना, नर्वदा सेवा यात्रा की सफलता, यह सफलता भी सरकार की तांकत के भरोसे नहीं हुआ है, यह जनता जनार्दन की तांकत के भरोसे हुआ है। और जनता की तांकत जब जुड़ती है तो कितने बड़े परणाम आते हैं शिवराज जी ने छे करोड का लक्ष रखा है दो जुलाई को पैड लगाने का और उन्होंने ये छे करोड पैड की व्यवस्ता के लिए भी पिछले डेड़ साल से लगातार काम कर रहे हैं ये चोई ये अचानक नहीं हो रही है उसके लिए नर्शरी के अंदर सारी व्यवस्ताइं करी की जाती है तब जाकर के होते हैं लेकिन हम जैसे परिवार में एक संतान की देखभाल करते हैं वैसे ही इन नए हम बोने वाले पैड पाउधों की मावज़त करेंगे चिंता करेंगे तब जाकर के वो वटबुक्षत आयार होगा हमारी यहां सास्त्रों में कहा जाता है कि जो एक साल का सोचता है वो अनाज बोता है लेकिन जो आगे का भविश का सोचता है वो फलदार वर्क्ष बोता है ये फलदार वुर्च्ष बोने का काम ये आने वाले दिनों में अनेक परिवारों को एक आर्थिक गारंटी का भी कारण बनने वाला है मुझे भी स्वास है कि मदब्देश सरकार ने जो बिड़ा उठाया है और जो उन्होंने कारिय योजना बनाई है उसकारिय योजना की किताब मुझे उन्होंने पहले पहुचाई थी मैंने उसका अध्यान किया हर किसी के लिए उसमें काम है हर जगा के लिए काम है कब करना कैसे करना उसका वीदी विदान है कौन किस काम को देखेगा इसका पूरा प्रारूफ है एक प्रकार से परफेक्ट डॉक्यूमेंट है फ्यूचर भीजन का मैं देश के अंराज्यों से भी आगरा करूँगा और सिवराजी से भी आगरा करूँगा कि हिंदुस्तान के सभी राज्यों को एक किताब भेजे और प्राकुरतिक संसाधनों की रक्षा का तरीका क्या होता है मद्यप्रदेश को एक नमूना के रूपे एक उदाहन के तोर पर उसे लेकर करके सब अपनी अपनी योजना बनाए जल ही जीवन है यह तो हम कहते हैं नदी माता ही हम कहते हैं लेकिन हमारी पूरी अर्थे वववस्ता उसी पर आरधारित होती है उसके मिना आर्थे ववस्ता खोकली हो जाती है अगर आज मद्यप्रदेश में क्रिशी विकात 20 प्रतिशत पहुँचा तो उसमें सबसे बड़ा योगदान माता नर्दा का है यह ताकत है किसान की जिंदगी बदलने की ताकत यह माता नर्दा में है 2022 तक हिंदुस्तान के किसान की आए दो गुना करने का संकल्प लेकर के पूरे देश में काम चल रहा है मद्द प्रदेश ने उसकी पूरी योजरा तयार कर दिया है और उसका लाब किसानों के सहयोग से हिंदुस्तान के हर गाउं को मिलेगा यह मेरा विस्वास है भाईयो बैनो 2022 आजाजी के 75 साल हो रहे हैं क्या हिंदुस्तान के 700 करोड देश वासी हर पल 2022 का स्मरण नहीं कर सकते है हर पल आजादी के 75 साल की याद नहीं कर सकते है जिन माहपुर्शों ने देश के लिए बलिदान दिया जीवन लगा दिया जवानी जलों में खपा दी कुछ फासी पे तक्टच पर चड़ गए जिन्हों ने अपने जीवन के परिवार के परिवार तबाह कर दिये माभारती के आजादी के लिए क्या उनके सपनों को याद करते हुए हम संकल्प नहीं कर सकते कि बो दो हजार बाइस तक ब्यक्ति के नाते मैं देश के लिए इतना करूंगा परिवार के नाते इतना करूंगा समाज के नाते इतना करूंगा हम गाओं के लोग मिलके ये करेंगे हम नगर के लोग मिलकर के ये करेंगे हम संसा के नाते ये काम करेंगे हम समाज के नाते ये काम करेंगे हम राज्य के नाते देश के नाते ये संकलप करेंगे 2022 नया भारत बनाने का सपना लेकर के चलना है हर हिंदुस्तानी को जोड़ना आजा जी के अंदोलन पर जैसे देश जुड़ गया था देश को नई उचाहियों पर ले जाने के लिए नया भारत बनाने के लिए हर देश स्वात्षी को जोड़ना और इसलिए मैं आगरा करूंगा देश स्वात्षियों से आगरा करूंगा मैं मत्तप देश के सभी संगठनों से आगरा करूंगा आप भी मिल बैठकर के ताय करिए कि 2022 तक देश के लिए आपकी संस्ता आपका परिवार आपका समाज आपका संगठन आपका दल क्या करेगा आप लोग ताय कीजिए एक बार देश में माहूल बने अभी हमारे पांच साल है पांच साल में हम देश को कहां से कहां पहुचा सकते हैं मुझे भी सभास हैं अगर सभासो करोर देश सभासी एक कदम देश के लिए आगे चल पड़ेंगे तो देश पांच साल के बीतर बीतर सभासो करोर कदम आगे निकल जाएगा दोस्तों और इसलिए हम इस संकल पकुले करके चले मैं आज पुझ्य अवदेशा नंजी का विशेस्ट आभारी हूँ जो आशिर्वतन उन्होंने मेरे लिए कहे हैं जो भाव उन्होंने प्रगट किये हैं मैं इश्वर से यही प्रार्थना करूँगा कि हम सब में वो क्षमत आए वो अच्छाईयां आए वो समर्पन का भाव आए ताकि देश की सही सेवा करने के लिए हम अपने आपको योग्य पाएं योग्य बना पाएं मैं उनके इस आशिर्वाज वचन के लिए रदे से बहुत बहुत आभार वेक्तर करता हूं और उनको प्रणाम करता हूं मैं आप सबको भी रदे से बढ़ाई देता हूं और जैसा सिवराज जी ने कहा यात्रा का यहां विराम है लेकिन अब यात्रा में जो भी सोचा जो भी देखा जो भी किया इसको चरितार्थ करने का यग्य शुरू हो रहा है यह सेवा का यग्य शुरू हो रहा है यात्रा समात हुई यग्य यारंब हुआ यग्य में आहूति देनी पड़ती है समय देना पड़ता है अपनी सारी इच्छा कांच्छाओं को समाज के लिए आहुत करनी पड़ती है मुझे भी समास है यह नर्वदा के उजवल भविश्का यग्य आप सब के सफल प्रहत्तों से अवश्य नई उचाईयों को प्रात्त करेगा इसी एक भावना के साथ आप सब मेरे साथ के मैं कहूंगा नर्वदे आप कहेंगे सर्वदे नर्मदे आवाज मान नर्वदा के उस किनारे तक पहुंचनी चाहिए खंभात की खाड़ी तक नर्मदे आप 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 नर्म